साथियों नमस्कार। आज मैं आपको शेयर बाजार में अपनी शॉपकीपर अप्रोच के बारे में बताऊंगा। Shopkeeper approach in stock market, किस प्रकार से आप अपना शेयर बाजार का व्यापार शुरू कर सकते हैं, अपने आप को एक खुदरा दुकानदार की तरह शेयर बाजार में मान करके किस प्रकार से सफल हुआ जा सकता है, बिना कोई नुकसान, किसी प्रकार का नुकसान झेले बगैर आप सफलतापूर्वक शेयर बाजार से पैसे अपने आप को खुदरा दुकानदार की तरह मानते हुए किस प्रकार कमा सकते हैं। सबसे पहले आप अपनी महीने की मासिक आय का विश्लेषण कीजिए। मान लीजिए कोई व्यक्ति महीने के पंद्रह हजार सात सौ पैंतीस रुपए प्रति माह कमाता है। कोई व्यक्ति महीने के पंद्रह हजार सात सौ पैंतीस रुपए प्रति माह कमाता है। तो मैंने एक पुस्तक पढ़ी थी, Babilon का सबसे अमीर आदमी। इस पुस्तक का लिंक मैं अपने इस वीडियो के नीचे भी उपलब्ध करवा रहा हूँ। मात्र सौ डेढ़ सौ रुपए की छोटी सी पुस्तक है। आप इसको अवश्य मंगा के इस पुस्तक को पढ़ें, तब आपको एहसास होगा कि अमीर बनने के लिए अपनी आय का दस प्रतिशत हिस्सा नियमित रूप से बचत करना अति आवश्यक है। इस हिस्से को बचा करके हम अपना शेयर बाजार का रिटेल कारोबार शुरू कर सकते हैं, अपने शेयर बाजार का बिजनेस बहुत आसानी से शुरू कर सकते हैं। तो पंद्रह हजार सात सौ पैंतीस रुपए कोई व्यक्ति प्रति माह कमाता है तो इसका दस प्रतिशत लगभग पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए उसको मासिक बचत उस व्यक्ति को करनी चाहिए। पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए प्रति माह शेयर बाजार में लगाने के लिए बचत करनी चाहिए। बाकी जो पैसे बच गए उससे वो अपने जीवन का एंजॉय करे, अपने जीवन की दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति करे, लेकिन इन पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए को उसको स्थायी रूप से भूलना है। इनके प्रति उसके मन में कोई चिंता नहीं होनी चाहिए। ये पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए ऐसे हैं जिसकी आवश्यकता उसको आगामी पांच दस साल तक नहीं पड़नी चाहिए। उसको ये मानना है कि ये पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए उसकी आय का हिस्सा नहीं है, उसकी आय का पार्ट नहीं है। जो जो उसकी आय बढ़े त्यों त्यों ये दस प्रतिशत हिस्सा एग्जैक्ट निकाल के उसको शेयर बाजार के लिए डालना है। तो अब उसको क्या करना है, तीन महीने तक ये पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए बचाने हैं। सर्वप्रथम उसको तीन महीने तक ये पंद्रह सौ तिहत्तर पंद्रह सौ तिहत्तर पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए बचाने हैं। अब वो शेयर बाजार में अपना कारोबार मेरे सिद्धांतों के अनुसार शुरू करने के लिए तैयार हो गया है। अब उसको एक डीमैट अकाउंट खुलवाना है। उसके बाद ये जो पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए है, लगभग इसके पास में एक अमाउंट तय करनी है पंद्रह सौ रुपए पूर्णांक के अंदर। तो एक शेयर में उसको पंद्रह सौ रुपए से ज्यादा निवेश नहीं करना है। जो भी अच्छे शेयर में अपनी website W W W dot Mahesh Kaushik dot com पे बताता हूं, मेरे सिद्धांतों के अनुसार जो हर हफ्ते या दो हफ्ते में मैं एक शेयर इस वेबसाइट में डालता हूं। कभी मार्केट टूटा हुआ होता है तो हर हफ्ते अच्छा शेयर कम प्राइस पे मिल जाता है, कभी मार्केट बहुत हाई पे होता है तो हो सकता है मैं आपको महीने में एक शेयर ही बताऊं। तो आपको हर हफ्ते इस वेबसाइट को विजिट करना चाहिए। अब उसके खाते में लगभग ये पैंतालीस सौ छियालीस सौ रुपए उसके खाते में लगभग हैं उस व्यक्ति के पास, और उसने ये तय किया है कि वो एक शेयर में पंद्रह सौ रुपए से ज्यादा का निवेश नहीं करेगा। तो हाल ही में मैंने मेरी वेबसाइट में दो शेयर बताए हैं, Jindal saw लिमिटेड और बैंक ऑफ महाराष्ट्र लिमिटेड।
अब उसको ऐसा नहीं करना है कि ये पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपए के वो दोनों शेयर ले ले, एक हफ्ते में उसको एक ही शेयर खरीदना है। आप कभी भी एक साथ खरीदने की जल्दबाजी मत कीजिए, धीरे धीरे आपकी शेयर बाजार की दुकान तैयार हो जाएगी। उसमें माल आप कभी भी एक साथ मत खरीदिए, क्योंकि मार्केट के स्तर टूटते रह सकते हैं। हो सकता है हफ्ते भर बाद मार्केट और ज्यादा टूट जाए, या मैं कोई और अच्छा शेयर बता दूं, या मेरे पिछले बताए शेयर में से कोई शेयर आपको और अच्छे मूल्यों पर मिल जाए। इसलिए एक हफ्ते में उसको सिर्फ पंद्रह सौ रुपए डालने हैं। इन दोनों शेयरों में मान लीजिए वो देखता है कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र अभी तीस रुपए के प्राइस पे उपलब्ध है, उसको ये अच्छा लगता है तो उसको इसके सिर्फ पचास शेयर खरीदने हैं, पंद्रह सौ रुपए का निवेश उसको करना है। तो यहां से आपकी शेयरों की दुकान शुरू हो गई। अब अगले हफ्ते आपको वापस देखना है कि कौन सा मैं कोई नया शेयर डाल रहा हूं वो सही है, या Jindal saw के प्राइस आपकी रेंज में है। फिर उसको पंद्रह सौ रुपए इस Jindal saw में निवेश करने हैं। और इसी प्रकार हर महीने उस अपने खाते में पंद्रह सौ तिहत्तर रुपए की अपनी बचत को डालते रहना है। कुछ दिनों में ये शेयर डिविडेंड देंगे, वो भी आपके खाते में जमा होते रहेंगे। तो इस प्रकार आपके पास अलग अलग विविधताओं वाले साल भर तक यदि आप इस प्रकार कार्य करेंगे तो बहुत से शेयर आपके खाते में हो जाएंगे। और सभी की सभी रिकमेंडेशन जो मैं डालता हूं वो डिविडेंड पेइंग होती है। सभी की सभी रिकमेंडेशन आपको डिविडेंड देती है। ये डिविडेंड भी आपके खाते में आय के रूप में आता रहेगा। प्रथम साल आप सिर्फ डिविडेंड को ही कमाइए और साल भर बाद आप देखिए कि आपके शेयरों के प्राइस क्या है। तो यदि आप मेरी वेबसाइट पे जाके पिछले सालों का विश्लेषण देखेंगे तो साल भर बाद आप पाएंगे कि सिर्फ पंद्रह प्रतिशत ही नहीं, कुछ शेयर तो दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ प्रतिशत भी बढ़ चुके हैं। लेकिन आपको मिनिमम पंद्रह प्रतिशत देखना है। मान लीजिए आपने बैंक ऑफ महाराष्ट्र तीस रुपए पे लिया था, साल भर बाद उसका प्राइस पैंतीस रुपया है, तो ये पंद्रह प्रतिशत से ऊपर लाभ आपको प्रदान कर रहा है। लेकिन इसको हाथों हाथ बुक नहीं करना है। तीस रुपए का पंद्रह प्रतिशत चौंतीस रुपए पचास पैसे, यहां तक आपको अपना प्रॉफिट सिक्योर करके रखना है साल भर बाद। यदि बैंक ऑफ महाराष्ट्र वापस टूटता है और चौंतीस पचास से नीचे जाता है तब आपको इस शेयर में प्रॉफिट बुक करना है, अन्यथा इसको बढ़ने देना है। हो सकता है पैंतीस के बाद आपको छत्तीस भी मिल जाए, चालीस भी मिल जाए, नब्बे भी मिल जाए, सौ भी हो जाए। मार्क Share market में कुछ भी, कोई भी प्राइस निश्चित है, कोई भी प्राइस आ सकता है। ऐसा आप मत मानिए कि इसका शेयर का, किसी भी शेयर का भाव, जैसे बैंक ऑफ महाराष्ट्र का भाव जो है सौ रुपये होना मुश्किल है या असंभव है। असंभव Share market की भाषा में कुछ भी नहीं होता है। तो इस प्रकार से आप अपनी शेयरों की रिटेल कारोबार की दुकान बना सकते हैं। हाल ही में मैंने अपनी पत्नी के पोर्टफोलियो का विश्लेषण किया तो उसमें मैंने पाया कि अलग अलग प्राइस पे खरीदे हुए चौंतीस शेयर अभी भी मेरे पास होल्ड है।
अब मुझे इसकी बिल्कुल भी चिंता नहीं है। ये चौंतीस शेयर ऐसे हैं जिनमें मैं मुझे पंद्रह प्रतिशत से कम प्रॉफिट मिल रहा है और मैंने इनको होल्ड कर रखा है और मैं इनको अभी बेच नहीं पा रहा हूं। बाकी तो मैं नियमित रूप से जिन शेयरों में एक साल पूरा हो जाता है उनमें बेच बेच के प्रॉफिट बुक करता रहता हूं। किसी में साठ प्रतिशत, किसी में सौ प्रतिशत, किसी में दो सौ प्रतिशत और किसी में पंद्रह प्रतिशत प्रॉफिट भी मुझे मिलता है। लेकिन चौंतीस शेयर ऐसे हैं जो इनको मैंने अभी भी होल्ड कर रखा है, तो मैं इनके लिए चिंतित क्यों नहीं हूं। आप किसी दुकानदार की दुकान में जाइए, क्या वो अपनी दुकान में रखे सारे माल को बाहर बेच के एक ही दिन में भिखारी होकर बाहर जाना चाहता है? क्या अपने सारे माल को एक ही दिन में बेच देता है और दुकान में उसके कितने माल रखे हैं, क्या वो उसको बेच करके दुकान बंद करना चाहता है एक ही दिन में? तो ये हमारी दुकान में रखा हुआ माल है, कोई दिक्कत नहीं है। महीने दो महीने बाद इस चौंतीस में से भी दो तीन शेयर बिक जाएंगे, उसके आगामी दो तीन महीने बाद इसमें से तीन चार शेयर और बिक जाएंगे और इसी प्रकार इसमें हर महीने नए शेयर जैसे जैसे मैं बचत इसमें जमा करता जाऊंगा वैसे वैसे नए शेयर आते जाएंगे। तो इसी प्रकार आप एक दुकानदार की तरह शेयर बाजार में निवेश करेंगे तो अवश्य मुनाफा कमाएंगे। नमस्कार।